Hello, good morning, Radhe Radhe. स्वागत है आप सभी का आपके अपने Sunita Sharma चैनल पर। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। और यहाँ पर हो रहा है ये सुबह का टाइम, बाकी और काम मेरे ख़त्म हो चुके हैं, जैसे झाड़ू पोछा वगैरह ये सब मेरा हो चुका है। चाय वगैरह भी पी ली है हम लोगों ने, क्योंकि नहाने से पहले ना हम चाय पी लेते हैं। और उधर धो रही हूँ मैं अपने कपड़े कपड़े डाल रखे हैं और उसके बाद मैं अपना नहा लूँगी। और नहा कपड़े धोने, बाथरूम में धोने के बाद ना फिर मैं ऊपर सुखा दूँगी इनको छत पर। तो कपड़े मेरे यहाँ पे सुखा चुकी हूँ मैं, तो थोड़ा थोड़ा मैंने सूट कर लिया था। और नहाने के बाद में अब आ चुकी हूँ मैं किचन में। तो किचन में बन रही है आज लौकी की सब्ज़ी। तो कुकर में बना रही हूँ मैं, क्योंकि ये सब्ज़ी ना कुकर में ही अच्छी बन जाती है, तो मैं कुकर में बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैं, मैंने मतलब कुकर में तेल गरम करने के लिए रख दिया है और उधर मैं अपनी सब्ज़ी काट लूँगी। तो दो हरी मिर्ची ली है मैंने और दो लिए हैं टमाटर, तो इनको बारीक बारीक कट कर लूँगी मैं इनको। और यहाँ पे साथ ही साथ होता जा रहा है, उधर तेल गरम हो जाएगा, उतने में मेरी सब्ज़ी कट जाएंगी आराम से, क्योंकि सब्ज़ी भी मैं जल्दी कट कर लेती हूँ तो साथ में ही। और उसी तरह से फिर सब्ज़ी कटने के बाद में तेल गरम हो चुका है, तो यहाँ पे मैंने जीरा डाल दिया है, थोड़ी सी हींग, और उसके बाद मैं डाल दूँगी मैं अपने टमाटर जो हरी मिर्च काट के रखी हैं दोनों को, और इसमें ना मिक्स कर दूँगी मैं इनको। इनको मिक्स करने के बाद में और थोड़ा सा ना इनको ऐसे ही मिलाऊंगी अच्छे से, और मिलाने के बाद में ना अपने फिर मसाले डाल दूँगी। तो सबसे पहले डाला है मैंने नमक, और उसके बाद में नमक मिला लूँगी मैं। तो नमक से क्या होता है ना, हमारे जैसे टमाटर होते हैं ना वो गल जाते हैं अच्छे से। तो टमाटर हमारे गलने के बाद में उसके बाद में मैं बाकी मसाले ऐड कर दूँगी इसमें, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्ची। और लाल मिर्ची अपने हिसाब से डालूँगी मैं, क्योंकि जैसे ये हरी मिर्ची ना थोड़ी तीखी है, तो उसी हिसाब से मैं लाल मिर्ची डालूँगी इसमें।
और इसी तरह से मैं अच्छे से मिलाने के बाद में ना थोड़ा सा ना इस मसाले को जैसे मैं थोड़ी देर के लिए ना ढक के पकाऊंगी इसको, तो ये क्या होगा, ये गल जाएंगी बिल्कुल, जैसे टमाटर जो हैं गल जाते हैं अच्छे से। इनको मतलब दो मिनट के लिए ढक के रख दो बस, तो उतने में ना टमाटर गल जाते हैं। इनको थोड़ा सा मैश कर लो और इसी तरह से अपना फिर मैं अपनी लौकी को डाल दूँगी इसमें। और लौकी भी देखो अच्छे से मिला लूँगी फिर मैं इसे सब्जी को। और मिलाने के बाद में देखो कितनी अच्छी सब्जी लग रही है ना। कभी-कभी तो अच्छी लगती हैं ये सब्जियां, लौकी वगैरह की सब्जी, और बहुत अच्छी बनी थी। लेकिन मेरी मम्मी नहीं खाती हैं <laughs> लौकी की सब्जी ना। लौकी क्या ये वो बहुत सारी सब्जी ऐसी हैं जो नहीं खाती हैं, दाल भी नहीं खाती हैं, मतलब एक अरहर की दाल खाती हैं, बाकी नहीं खाती हैं। तो उनके लिए फिर मैंने दो आलू धो के ना और उसमें बॉयल करने के लिए रख दिए हैं, तो इसमें उबल जाएंगे तो ये उनके लिए बन जाएंगे ये दो आलू। तो इसी तरह से मैं बाकी फिर इसमें दो तीन सीटी लगा लूँगी इसमें अच्छे से, तो हमारी लौकी ना थोड़ी मतलब गली गली सी अच्छी लगती है। तो और उसके बाद में ना मैंने काटी थी हरी मिर्ची, जो मतलब छोंकते हैं ना, तो वो वाली मिर्ची काटी थी यहाँ पे मैंने। तो देखो मिर्ची छोंकूंगी मैं अब, मिर्च और ककरौंदे, तो ये भी बहुत टेस्टी लगते हैं ना <laughs> मिर्च ककरौंदे। किस किस को पसंद है मुझे बताना कमेंट करके। तो इधर मैं मिर्च मतलब मिर्ची बना रही हूँ, तो इसमें पता है मैं राई राई दाने में छोंकती हूँ। जैसे कुछ लोग ना अजवाइन में छोंकते हैं, जीरे में छोंकते हैं, मैं राई में छोंकती हूँ इनको। और राई में ना बहुत टेस्टी लगती हैं, एक बार अगर नहीं बनाते हो तो बना के देखना। तो यहाँ पे मैंने राई डा, दाना डाल दिया है, उसके बाद डाला है मैंने हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, और मिर्च तो इसमें पड़ती नहीं है। और थोड़ा सा डालूंगी मैं वो वाला मसाला, जो अचार वाला मसाला है ना, तो मिर्ची में बहुत अच्छा लगता है। और नमक, नमक डाल के ना इसको ना अच्छे से मिला लूँगी इनको, मिर्ची को अच्छे से मसाला मिक्स करने के बाद में ना फिर मैंने ककरौंदे भी रखे थे थोड़ा काट के, कुछ काट लिए थे, कुछ ऐसे ही थे, जो छोटे थे वो ऐसे ही रख लिए साबुत, और बाकी मैंने कट कर लिए थे आधे आधे ना। अब देखो इस तरह से अपना ना मसाला मिक्स करके, और बहुत टेस्टी लगते हैं ये मिर्च वाले ककरौंदे ना, बहुत ही अच्छे लगते हैं। और बताना किस किस को पसंद है मुझे बताना कमेंट करके। और उसके बाद में ना मैं इन्हें ढक के रख दूँगी, और ढकने के बाद में ना एक दो बार बीच बीच में चला दूँगी, फिर उसके बाद में ये बन जाएंगे बिल्कुल। तो देखिए यहाँ पे मेरी सब्जी बन के तैयार हो चुकी है। और रायता बनाया मैंने बूंदी का, और हरी मिर्ची, यहाँ पे ना मैं आटा दिखा रही थी कि आटा भी ना दो तरह का मला है मैंने, जैसे एक नमक का, एक बिना नमक का। बच्चों को ना नमक की रोटी पसंद है ज़्यादा, उनको क्या है, उनको तो रोज़ नमक की रोटी बना दो, मतलब नमक आटे में नमक डाल के। और मम्मी बाबूजी बिल्कुल नहीं खाते हैं आटे वाला ना, जैसे नमक डालो तो वो नहीं खाते हैं बिल्कुल भी। तो इसलिए ना आज मैंने दो तरह का आटा लगाया, क्योंकि हरी मिर्ची बन रही है ना, तो उसके साथ में ना हाथ की जैसे पनफती भी खा लेते हैं। <laughs> तो पनफती बनाऊंगी मैं उसके साथ में, और इधर मैं अपनी रोटी बना लूँगी। तो वही अपना रोज़ का कि एक रोटी तो मैं अलग रखती हूँ पहले बना के, और फिर अपना बाकी सब खा लो। तो यहाँ पे ना शायद बच्चे बात कर रहे थे तो बातें करती जा रही थी मैं इधर बच्चों से, और इसे कुछ डांट पड़ रही है <laughs> शायद प्रांशु होगा यहाँ पे, तो ध्यान नहीं है मुझे। तो यहाँ पे मैं रोटियाँ भी सेक रही थी और इनसे कुछ बातें भी कर रही थी, कुछ पूछ रहा होगा मेरे से, तो इसलिए ना उधर मेरी देखो मिर्ची भी बन रही है, तो मिर्च भी बनाती जाऊँगी। और इधर इतनी देर में ही मिर्च बन गई थी ये, तब तक मैंने रोटी बनाई ना, गाय वगैरह की रोटी निकाली, उतनी देर में मिर्च बन गई मेरी। तो यहाँ पे मेरी मिर्च तैयार हो जाएंगी बन के, और अपनी रोटी सेक लूँगी। तो यहाँ यहाँ पे इसको ना कुछ डांट पड़ रही है, पता नहीं क्या बात हो गई है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा। तो देखिए इसी तरह से मैं अपना खाना बना लूँगी। और यहाँ पे ना मैं प्लेट लगा लूँगी अपनी, तो प्लेट में लगा चुकी हूँ, रोटियाँ बाकी रह गई थी लगाने रखने के लिए। तो देखिए यहाँ पे मेरी प्लेट लग के तैयार हो चुकी है, लौकी की सब्जी, रायता बूंदी का। और देखिए यहाँ पे देखना शाम का मौसम कितना अच्छा हो रहा है ना ये।
हेलो, तो अभी शाम का टाइम हो रहा है और हमारी चाय वगैरह सब हो गई है और मैं आई थी अभी छत पर, और छत पर देखिए कितना अच्छा मौसम हो रहा है, अच्छा हो रहा है ना। और आज दोपहर में ना फिर से बारिश आई <laughs> और बहुत तेज़ आती है, मतलब वही टाइम बना लिया एक बारह साढ़े साढ़े बारह बजे का बारिश का, कि उस टाइम ना आती ही आती है। दो तीन दिन से ना रोज़ बारिश हो रही है। मौसम तो अच्छा हो जाता है बारिश होने के बाद में ना, लेकिन फिर भी मतलब गर्मी कम नहीं होती है। गर्मी तो फिर भी वैसी की वैसी है, क्योंकि हवा चलती है ना तो थोड़ा मौसम अच्छा रहता है, और हवा नहीं है मतलब वैसे ठीक है, मतलब नॉर्मल, इतनी मतलब गर्मी भी नहीं है ऊपर। तो छत पर आई थी, मैंने कहा चलिए थोड़ी देर बात कर लेते हैं आप लोगों से। और सुबह सुबह से वीडियो बना हुआ है तो मैंने कहा चलो वीडियो का एंड भी करेंगे यहाँ पे। तो मैंने कहा चलो आज ऊपर एंड करते हैं वीडियो का। ऊपर आई थी, अभी थोड़ी देर ऊपर ही घूमूंगी। किस किस को अच्छा लगता है ऊपर घूमना? <laughs> मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। तो ऊपर ना थोड़ी देर के लिए मतलब छत पर टहल लो, सही रहता है शाम के टाइम। और फिर वही अपना काम शुरू हो जाता है शाम का। <laughs> तो इसलिए थोड़ी देर के लिए ऊपर घूमना चाहिए। तो चलिए फिर इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूँगी और मिलूँगी आपसे एक नए वीडियो के साथ। और अगर मेरी वीडियो पे पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। और जो मेरे न्यू चैनल पे आ रहे हैं वो प्लीज़ बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और लाइक वाइक कम आ रहे हैं, बहुत कम आ रहे हैं, जैसे कि कम से कम डेढ़ सौ लोग देख रहे हैं, लेकिन लाइक ना <laughs> लाइक करके नहीं जाते। तो प्लीज़ लाइक कर दिया करिए, उसमें कुछ नहीं जाता है। <laughs> तो चलिए फिर, बाय बाय।